हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Physio पाठशाला में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक न्यू टॉपिक जो बेसिकली हमारा है proprioception. तो आज हम समझेंगे कि proprioception क्या होता है, इसमें कौन-कौन से रिसेप्टर होते हैं जो कैरी करते हैं इस सेंस को, और जो हमारे <clears throat> brain तक पाथवे जाता है वो किसके थ्रू जाता है। ओके, तो बेसिकली proprioception नॉर्मल समझते हैं कि क्या है, मतलब ये क्या है, आ, हमारा जो बॉडी पोजिशनिंग है इन मूवमेंट में, इस मतलब स्पेस में जो हमारे बॉडी पोजिशनिंग हो रही है उसके सेंस को ले जा रहा है, that is called proprioception, है ना। जैसे मान के चलो मेरा हाथ मूव कर रहा है, फिंगर्स मूव कर रहे हैं अप एंड डाउन, ठीक है, up and down, up down, ठीक है, ये तो मूवमेंट है। अब मैं इस मूवमेंट को अपनी आंखें बंद मतलब करके भी फील कर सकता हूँ कि अभी मेरे फिंगर्स नीचे आ रहे हैं, अभी ऊपर जा रहे हैं, अभी नीचे आ रहे हैं, अभी ऊपर जा रहे हैं। सेम ऐसे यानी अदर लाइक लेग अप हो रहा है, डाउन हो रहा है, या आप चल रहे हो, तो बेसिकली ये सब जो सेंस जा रहा है बॉडी पोजिशनिंग का, इसको हम क्या बोल रहे हैं, proprioception, ठीक है। चलो आइए देखते हैं। तो proprioception क्या है, is a sense of body positioning in space, है ना। तो जो भी हम मूवमेंट कर रहे हैं उसकी पोजिशनिंग, जो बॉडी पोजिशनिंग है उसका जो सेंस आ रहा है that is called proprioception, है ना। और ये किसके अंडर में आ गया, सोमैटो सेंसरी, है ना। सोमैटो सेंसरी में जैसे mechano receptor, thermo receptor, sorry nociceptor, तो ये सब जितने भी होते हैं उसके अंडर में एक आता है प्रोप्रियोसेप्टर, मतलब proprioception, ठीक है, सोमेटोसेंसरी में। उसका मतलब क्या है, sense of body positioning in space, जो भी हमारा मूवमेंट पोजिशनिंग हो रही है, जॉइंट मूवमेंट हो रहा है, उसका सब सेंस लेके जाना है proprioception, ठीक है। अब <clears throat> इसमें हमारा बेसिकली कौन-कौन से होते हैं इंपॉर्टेंट जो इसमें होता है, बेसिकली जॉइंट पोजिशनिंग, ठीक है। नंबर दो काइनेस्थीसिया, काइनेस्थीसिया मतलब मोशन, जो हमारा सेंस ऑफ मोशन है मूवमेंट का, ठीक है। उसके बाद हमारा muscle force on joint या मूवमेंट, ठीक है, muscle force at joint और मूवमेंट, तो बेसिकली मूवमेंट, ठीक है। एंड वेलोसिटी, जो भी हमारा वेलोसिटी से मूवमेंट आ रहा है उसका सब ये सेंस इसके अंदर हमें आते हैं। जॉइंट पोजिशनिंग में जैसे बेसिकली जो भी हमारे जॉइंट है उसके एरिया में क्या होगा, मान के चलिए कोई जॉइंट है, ठीक है, इसके एरिया में कैप्सूल है, ठीक है, इस एरिया में कुछ फ्लूइड्स है, तो बेसिकली इसी एरिया में क्या होंगे, कुछ रिसेप्टर होंगे जो इस proprioception मतलब पोजिशनिंग, जो भी ये इंफॉर्मेशन है इस मूवमेंट की, जॉइंट पोजिशनिंग की, मतलब जॉइंट कैसा है, किस एंगल पे है, न्यूट्रल पोजीशन में, या जब मूवमेंट हो रहा है तो जॉइंट में कौन कहाँ पे किस लेवल पे है, तो बेसिकली इसका कौन लेके जाएगा, जो भी इस जॉइंट के अराउंड में रिसेप्टर होंगे, और वो कहाँ जाएंगे, ब्रेन कॉर्टेक्स में, सेरिबेलम में, ठीक है, सेरिबेलम एंड कॉर्टेक्स। तो इसमें बेसिकली हमारे कौन से रिसेप्टर होते हैं, Pacinian, Pacinian receptor and Ruffini receptor. तो बेसिकली ये सब रिसेप्टर हैं जो हमारे बेसिकली proprioception को जो सेंसरी इंफॉर्मेशन है वो लेके जा रहे हैं, ठीक है। नंबर दो काइनेस्थेसिया में सेम हमारा मूवमेंट, ठीक है, मोशन एनालिसिस के लिए भी रिसेप्टर है। उसके बाद muscle force movement like active and passive, ठीक है, पैसिव ये चेक करना, जैसे मैं एक्टिव मूवमेंट कर रहा हूँ, अभी एल्बो फ्लेक्शन कर रहा हूँ, ओके, अब ये सेंस कौन दे जा रहा है, proprioception से जा रहा है, ठीक है, ओके। सेम अगर पैसिव कोई जा रहा है विथ रेजिस्टेंस या नॉर्मल, तो उसका भी सेंस, तो muscle फोर्स मूवमेंट कितना जा रहा है, उस पर कितना लोड है, टॉर्क जा रहा है, ये सब कौन कर रहा है, प्रोप्रियोसेप्टर, ठीक है। वेलोसिटी में क्या डिटेक्ट होगा, लाइक स्पीड, ठीक है, डायरेक्शन, तो ये सब चेक करेंगे, ओके, कि डायरेक्शन स्पीड डिटेक्ट हो गई, किस स्पीड से जा रहा है, ओके, किस एंगल पे है, थर्टी डिग्री पे है या फोर्टी डिग्री पे है, ठीक है, न्यूट्रल से कितना डिग्री आया, ये सब इमेजिनेशन, अ, किसके अकॉर्डिंग होगा, proprioception में, ठीक है। तो बेसिकली ये सब किसके अंडर में आ रहे हैं, sense of body positioning in space, ठीक है। तो ये हो गया हमारा proprioception. अब इसका नॉर्मल टर्म देखते हैं। ये तो हमने इसके देख लिए कुछ प्रिंसिपल्स बोल सकते हैं या कुछ भी बोल सकते हैं कि proprioception के अंडर में क्या-क्या चीजें आ जाती हैं, ठीक है, जॉइंट फोर्स ये सब। अब इसमें देख सकते हैं जो बेसिकली इंपॉर्टेंट जा रहा है, मतलब एक muscle फाइबर में से जा रहा है और एक जॉइंट में से जा रहा है, है ना। तो बेसिकली इन चीजें से जा रहा है, स्किन से जा रहा है, जो भी हमारे स्किन में रिसेप्टर है। अब muscle फाइबर में हमारे दो चीजें होती हैं, एक तो होता है muscle स्पिंडल, एक होता है हमारा जीटीओ, मतलब बेसिकली इसका नाम क्या होता है, Golgi tendon organ system, okay. तो ये क्या होता है, हमारे एक muscle फाइबर में ही होते हैं। जैसे मान के चलो ये कोई मांसपेशी है हमारी, ओके, इस muscle में बहुत सारे फाइबर हैं, यहाँ से अगर मांसपेशी ओरिजिन हो रही है तो इस साइड इंसर्शन हो रहा है, ओके। तो इसके बीच में कुछ फाइबर ऐसे होंगे जिसमें ये स्पिंडल टाइप के होंगे, अगर 10 फाइबर है, 10 में से 2 होंगे, ठीक है। और जहां पर ये टेंडन मसल जब ज्वाइंट करता है तो यहाँ पे टेंडन बनता है, यहाँ पर कुछ ऐसे ऑर्गन होंगे that is called GTO, Golgi tendon organ, ठीक है। दोनों ऐसे हमारे मसल में प्लेस होते हैं। ये है हमारा मसल स्पिंडल, ये है हमारा गोल्जी टेंडन ऑर्गन। अब इन दोनों का फंक्शन डिफरेंस है, है ना। ये बेसिकली मसल का पोजिशनिंग बता रहे हैं, proprioception बता रहे हैं। कैसे? जिस मसल फाइबर जो ये है मसल स्पिंडल है, इसमें क्या होता है हमारे <clears throat> दो टाइप के फाइबर होते हैं, एक्स्ट्रा फ्यूजल एंड इंट्रा इंफ्राफ्यूजल, ठीक है। अब बेसिकली इस मसल स्पिंडल का काम क्या है, जैसे ये मसल स्ट्रेच होगा, ठीक है, मतलब इलोंगेट होगा, ये मसल स्पिंडल भी इलोंगेट होगा, है ना। तो ये मसल स्पिंडल इलोंगेट होगा तो ये क्या करेगा, यहाँ से मसल कॉन्ट्रैक्शन को एक्टिवेट करेगा और साथ में बेसिकली proprioception में हेल्प कैसे करेगा कि मसल लेंथनिंग और शॉर्टनिंग, मतलब डायनेमिक एक्टिवेशन, जो डायनेमिक पोजिशन है बॉडी की, वो proprioception देगा ब्रेन को कि ये मसल अभी शॉर्ट है या लेंथनिंग हो रही है या शॉर्ट हो रही है, किसके थ्रू, मसल स्पिंडल। तो मसल स्पिंडल कैसे काम कर रहा है proprioception के लिए, जिस मसल की चेंजिंग, लेंथनिंग और शॉर्टनिंग को बता रहा है हमारे ब्रेन को। नंबर एक, जीटीओ क्या दे रहा है, सेम <clears throat> सॉरी जीटीओ भी क्या दे रहा है, सेम जॉइंट पोजीशन और मसल का एक्टिव उसमें डायनेमिक पोजीशन बताएगा, किसमें, proprioception में। बट जीटीओ का काम दूसरा होता है, मसल स्पिंडल बेसिकली मसल को एक्टिवेट करती है और जीटीओ हमारा क्या करता है, इनहिबिट करता है, मतलब रिलैक्सेशन देता है। ओके, मसल स्पिंडल मसल को एक्टिवेट करता है, मतलब बेसिकली कॉन्ट्रैक्शन, ये समझ लेना, ठीक है। ये इसके फिजियोलॉजी का टर्म है कि जीटीओ रिलैक्सेशन देता है और मसल स्पिंडल एक्टिवेशन देता है, बट हमारे बेसिकली proprioception में ये समझना है कि मसल स्पिंडल एंड जीटीओ ये दो चीजें क्या करनी है, हमारी जो भी मसल एक्टिविटी या बोन का मूवमेंट हो रहा है उसका हमारा सेंस, बॉडी पोजिशनिंग जो जा रहा है वो इन दोनों की वजह से जा रहा है इन ब्रेन में बाय, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, proprioception, ठीक है। ये एक चीज ये हो गया। बेसिकली क्या काम कर रहे हैं, रिसेप्टर की तरह जो सेंस दे रहे हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके दे रहे हैं। क्लियर, ये तो हो गया मसल में। सेम जॉइंट में हमारे रिसेप्टर होते हैं लाइक पैकिनियन, रुफिनी, ये सब क्या जा रहा है, सेम रिसेप्टर लेके जा रहा है। अब हम चेक करते हैं ब्रेन में कहाँ जा रहा है, कौन सा पाथवे लेके जा रहा है। ओके, <clears throat> इसे मैं समझ लेते हैं। तो पाथवे कौन सा लेके जाता है बेसिकली, लाइक ये समझ लो हमारा राइट है, ये हमारा लेफ्ट है। ओके, ये हमारा ब्रेन का ऐसे पार्ट समझ लेते हैं, दिस इज, ठीक है। यहाँ पे हमारा मिड ब्रेन आ गया, ये हमारा पॉन्स, देन मेडुला, फिर नीचे स्पाइनल कॉर्ड, ये वाला एरिया आ गया। अब जो भी proprioception है proprioception में कौन कौन से आएंगे, लाइक वाइब्रेशन, टच, प्रेशर, है ना, जो भी होगा, जो भी सेंस जाएगा वो हमारे <clears throat> बॉडी से स्पाइनल कॉर्ड में जाएगा। ओके, फर्स्ट स्पाइनल कॉर्ड, फिर स्पाइनल कॉर्ड से जाएगा ऊपर मेडुला, ठीक है, इस वाले एरिया पे ये क्रॉस होके फिर जाएगा लेफ्ट साइड, अगर राइट साइड से आ रहा है। सेम अगर लेफ्ट साइड से आ रहा है तो हमारे क्रॉस होगा मेडुला पर और राइट साइड जाएगा, ठीक है। ये क्रॉसिंग याद रखना कि proprioception का जो ट्रैक्ट लेके जाता है वो क्रॉस कहाँ पर होता है, मेडुला पे। ओके, अब इसमें कौन सा पाथवे होता है बेसिकली, इसको हम बोलते हैं डोर्सल कॉलम पाथवे, ठीक है, डोर्सल कॉलम पाथवे। तो इसमें कौन सा ट्रैक्ट होता है basically, posterior spino cerebellar tract, ये याद रखना। तो proprioception कौन लेके जा रहा है, स्पाइनो सेरिबेलर ट्रैक्ट पोस्टीरियर वाला डोर्सल कॉलम का पाथवे में, ठीक है। तो ये बेसिकली कहाँ जा रहा है, ऊपर कॉर्टेक्स में, और इंटर मतलब जो क्रॉस हो रहा है कहाँ पर हो रहा है, राइट का लेफ्ट में, मेडुला लेवल पे। ओके, तो ये हमने पाथवे भी देख लिया। अब इसके नॉर्मल एक दो देख लेते हैं कि proprioception में एग्जांपल लाइक कैसे होता है टेस्टिंग, लाइक, ठीक है, जैसे हमने बोला कि हमने फिंगर्स, इंडेक्स फिंगर से हमने नोज टच करना है, ठीक है, पहले देख के देन ऐसे, तो जिसमें न्यूरोलॉजिकल डिस्टर्बेंस होता है या मतलब कोई डिसऑर्डर होता है तो उसमें दिक्कत आती है कि वो एकदम से ऐसे tip to tip toe touch नहीं कर पाएगा। नंबर दो, वह स्टैंडिंग, मतलब एक लेग पे हमने वेट वेयरिंग करनी है, single weight leg weight bearing, ठीक है, तो कोऑर्डिनेशन भी आ जाएगा उसमें, बट उसमें भी जॉइंट सेंस लाइक मूवमेंट, जैसे न्यूरोलॉजिकल डिफिसिट है, अब उसमें सेंसरी जा ही नहीं रहा, पैरालिसिस का केस है, तो उसमें हमने proprioception, जॉइंट कंप्रेशन, वाइब्रेशन, उसके बाद हमने मूवमेंट चेक करना है with visual feedback, up down feel हो रहा है नहीं हो रहा है, देन उसके बाद आई क्लोज, तो ये सब हमारे proprioception में आते हैं। और जीटी और मसल स्पिंडल हेल्प कर ही रहा है मसल एक्टिवेशन रिलैक्सेशन में, और किसमें सेंसरी दे रहा है, proprioception में। ओके, तो बेसिकली proprioception क्या है, sense of body positioning in space by जो भी उसके रिसेप्टर्स हैं, एरिया है, और किस पाथवे के जा रहा है, डोर्सल कॉलम पाथवे। तो गाइज ये था हमारा proprioception. इसमें अगर कोई कंफ्यूजिंग हो या कोई डाउट हो प्लीज कमेंट करके बताइए। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज इसको शेयर करिए इस वीडियो को। Thank you.